तो सभी को जय हिंद जय भारत। मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका SSC adda 247 पर। तो सभी का वेलकम है। अमरनाथ, कंचन, ऑल एग्जाम स्टडी और गौरव, राउडी, राजा, अभी मिश्रा, तो सभी का वेलकम है। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। और आज का सेशन आपका एनवायरनमेंट एंड समिट्स पे बेस होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, कर्नाटका। अब देखो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी करें पड़ेंगी, जैसे हिमाचल प्रदेश में बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्थित है और साथ साथ इसमें हिमाचल प्रदेश में आपका और क्या पड़ता है, हिमाचल प्रदेश में आप एक आपका पड़ती है एक रामसर साइट पड़ती है हिमाचल प्रदेश में, रामसर साइट। ये जो रामसर साइट हिमाचल प्रदेश में पड़ती है इसका नाम है रेणुका झील। इसका नाम क्या है? रेणुका झील है, यानी रेणुका लेक। ये ध्यान रखिएगा, ये भारत में सबसे छोटी रामसर साइट है, ये भारत में सबसे छोटी रामसर साइट है। इसके साथ आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी पड़ेगी कि भाई हिमाचल प्रदेश में हिमालयन जूलॉजिकल पार्क भी पड़ता है। क्या पड़ता है? हिमालयन जूलॉजिकल पार्क, ठीक है। ये भी आपका किस में पड़ता है? हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, हिमालयन जूलॉजिकल पार्क भी पड़ता है। इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में कौन सा नेशनल पार्क पड़ता है जल्दी से बताइएगा, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके, सीजीएल पोस्टपोन का मैं अभी it is too early to say, अभी पहले देखते हैं क्योंकि सीजीएल आपका उनतीस मई के आसपास है, तो पहले आप अपनी प्रिपरेशन करते रहें। अभी से ही आ, ये मत सोचे कि वो पोस्टपोन होगा या नहीं होगा, वो तो जब उस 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 समय पहुंचेंगे तब का तब डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से बताओ जम्मू कश्मीर में कौन सा, तो जम्मू कश्मीर में आपका कौन सा पड़ता है? दाचीगम, ठीक है। जम्मू कश्मीर में आप कौन सा पड़ता है? दाचीगम नेशनल पार्क पड़ता है। उत्तराखंड में राजा जी, जिम कॉर्बेट आपका नेशनल पार्क पड़ता है। कर्नाटका में बांदीपुरा नेशनल पार्क पड़ता है। तो चलिए इस तरीके से, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। आ, कौन से रीजन में सबसे ज़्यादा बायोडायवर्सिटी पाई जाती है? बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता। तो जल्दी से बताओ कौन से रीजन में सबसे ज़्यादा बायोडायवर्सिटी पाई जाती है, और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके, अभी मिश्रा, रवि वर्गी, गौरव, सभी का वेलकम है। जल्दी से बताओ सबसे ज़्यादा बायोडायवर्सिटी आपका कहाँ पे पाई जाती है? Okay, which of the following region is the richest in diversity and density of plant? तो देखो जहाँ पे गर्मी ज़्यादा होगी ना वहाँ पे डाइवर्सिटी ज़्यादा होगी, <coughs> जहाँ पे गर्मी ज़्यादा होगी वहाँ पे डाइवर्सिटी ज़्यादा होगी। तो अगर आप देखें तो वार्म ट्रॉपिकल रीजन यानी आपका इक्वेटर के पास, ठीक है, वार्म ट्रॉपिकल रीजन यानी इक्वेटर के पास आपका बायोडायवर्सिटी सबसे ज़्यादा होगी। आपकी बायोडायवर्सिटी क्या होगी? सबसे ज्यादा होगी। ओके, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल। तो इसका आंसर क्या होगा? ट्रॉपिकल रीजन। आपके जो, अ, वो है ना वर्षावन, अमेज़न के फॉरेस्ट जिन्हें हम बोलते हैं, ओके, तो वो आपके इसी भूमध्य रेखा पर पाए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question. The study of interaction between living organism and environment is termed as ecology, ecosystem, acutology, coenology. जल्दी से बताइएगा कि भाई जीवित जीव और पर्यावरण के बीच जो उनका अंतर संबंध होता है, इंटर रिलेशनशिप होता है, इसे हम किस नाम से जानते हैं? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करो। सेशन को यार सभी लोग पहले सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करो, फटाफट जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का। <coughs> ओके, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। What will be the answer of this question, कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इकोलॉजी। अच्छा, इकोलॉजी और इकोसिस्टम, एटिटोलॉजी और सीनोलॉजी क्या होता है? देखो, एकिटोलॉजी होता है जब एक स्पीशीज, एक पर्टिकुलर स्पीशीज का किसी, अ, एनवायरनमेंट के साथ जो रिलेशन होता है, और सीनोलॉजी पर्टिकुलर स्पीशीज का, <coughs> इस तरीके से होता है। <coughs> तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है? इकोलॉजी इसका आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Flora and fauna, okay, flora and fauna, ये थोड़ा पीछे हो गया क्वेश्चन, अब सीधा फाइव पे आता है। आजकल पता नहीं एक बीच में स्किप कर रहा है। Flora and fauna in lakes and pond are termed as. देखो ये जो क्वेश्चन है आपका इकोसिस्टम पे बेस्ड है। इकोसिस्टम जो आपका होता है, इकोसिस्टम जो आपके होते हैं, ये हम इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होता है भाई लैंड का और एक होता है आपका वाटर का, या मरीन जिसे हम या एक्वेटिक बोलते हैं। और वाटर में भी दो डिवाइड करते हैं, आपका सॉल्ट वाटर यानी मरीन और आपका फ्रेश वाटर। तो जो फ्रेश वाटर वाला होता है ना, इसमें दो फ्रेश वाटर को दोबारा से दो भागों में, एक होता है फ्लोइंग, ठीक है, और एक होता है, अ, स्टिल वाटर। तो जो आपका स्टिल वाटर आता है वो आपका लेंटिक में आता है, जैसे आपका तालाब हो गया, ओके, स्विमिंग पूल हो गया। तो स्टिल वाटर जो आता है आपका वो किस में आता है? आपका, अ, लेंटिक में आता है। और लोटिक में आपका क्या आता है? <coughs> फ्लोइंग आता है। लोटिक में आपका कौन सा आता है? फ्लोइंग वाला आता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए लेंटिक होगा। ओके, उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए लेंटिक होगा। सौरभ कुमार गुड मॉर्निंग, और बिल्कुल बिल्कुल ओके, यस, इस, इसका आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। आप सभी जानते हो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है? इसका रीजन ये है कि आपका फिफ्थ ऑफ जून, ठीक है, फिफ्थ ऑफ जून 1972 में, फिफ्थ ऑफ जून 1972 में क्या हुआ था?
United Nation Environment Programme, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण <coughs> कार्यक्रम, okay, United Nation Environment Programme, इसकी फाउंडेशन की गई थी कहाँ पे? नैरोबी में। कहाँ पे? नैरोबी में इसकी फाउंडेशन की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने अभी एक नया दिन मनाना शुरू करा है, ध्यान रखिएगा 7 सितंबर को। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने अभी 7 सितंबर को एक नया दिन मनाना शुरू करा है, जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय साफ नीला आसमान और साफ वायु दिवस, यानी International Day for Blue Sky and Clean Air. Okay, आगे बढ़ते हैं। अबंडेंस, अगर किसी स्पीशीज, कोई स्पीशीज होता है प्रजाति की जनसंख्या उसके हैबिटेट में अधिक हो जाए, उसके आवास में अधिक हो जाए, तो उसे हमें क्या बोलेंगे? उसे आवास, अगर कोई जैसे अगर एक, एक घर में 10 लोग रह रहे हैं तो वो घर उनका क्या हो गया, हैबिटेट हो गया, आवास हो गया, तो उसकी आवासीय डेंसिटी बढ़ेगी ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं? नीचे डेंसिटी। क्या बोलेंगे? नीचे डेंसिटी हम इसे बोलेंगे। गुड मॉर्निंग सभी को भाई, बिल्कुल हाँ। उसी के बाद टाइगर वगैरह ये शुरू करता। The process of evaporation and precipitation is known as, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। The process of evaporation and precipitation is known as, okay, the process of evaporation and precipitation is known as carbon cycle, nitrogen cycle, calcium cycle और हाइड्रोजिकल साइकिल। जल्दी से बताइएगा what will be the answer of this question. हाँ जी बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, कि वाष्पीकरण और दोनों ही प्रक्रियाओं। तो देखो आपका पहले तो वेपराइजेशन और इवेपोरेशन में फर्क समझना। अगर हम पानी को उबालते हैं, गर्म करते हैं और तब पानी का तापमान 100 डिग्री पहुंच के वो भाप में बदलता है, उसे बोलता है वेपराइजेशन, और बिलो बॉइलिंग पॉइंट वो भाप में बनता है, उसे बोलता है इवेपोरेशन। तो इस क्वेश्चन का आंसर डी होगा। गुड मॉर्निंग गुल्लू, इस क्वेश्चन का आंसर डी। इस हाइड्रोलॉजिकल साइकिल को वाटर साइकिल भी बोलते हैं, इस हाइड्रोलॉजिकल साइकिल को हम वाटर साइकिल भी बोलते हैं। पानी जल वाष्प में बदलता है, इकट्ठा होकर बादल, संघनन, संघनन से आपका यानी कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन यानी बारिश, प्रेसिपिटेशन। ओके, अगला, आ, सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी भारत में कहाँ पे पाई जाती है? Kerala, Punjab, Eastern Ghat, West West Bengal, Sundarban, Rann of Kutch, Eastern Himalayas और वेस्टर्न घाट्स। जल्दी से बताओ। और यार सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करो। जल्दी से बताओ which of the following pair of geographical area shows maximum biodiversity in our country? Kerala and Punjab, Eastern Ghats and West Bengal, Sundarban, Rann of Kutch. जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ओके, फटाफट जल्दी से बताओ होगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। साउंड प्रॉब्लम, साउंड प्रॉब्लम हो रही क्या? फटाफट जल्दी से बताओ what will be the answer of this question.
ओके, मैक्सिमम बायोडायवर्सिटी। नहीं यार आवाज तो सही आ रही है यार, ठीक है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर ध्यान रखिएगा, सी नहीं होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो बायोडायवर्सिटी है वो हमारे पूर्वी हिमालय, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय वाले जो एरिया पूर्वी हिमालय पड़ता है, और वेस्टर्न घाट आपका कोंकण, महाराष्ट्र, ये इसमें आपका सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, जैव विविधता पाई जाती है। क्या पाई जाती है, जैव विविधता पाई जाती है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, upright pyramid of biomass. देखो एक, एक ना इकोसिस्टम में पिरामिड होते हैं, एनर्जी का पिरामिड होता है, आपका नंबर ऑफ पिरामिड होता है, और बायोमास। बायोमास यानी कौन सा जीव या कौन सा लिविंग ऑर्गेनिज्म, आ, कितनी जगह घेरता है, ठीक है। अगर पिरामिड ऑफ बायोमास का देखें, ठीक है, हर्बीवोरस का, ठीक है, पिरामिड ऑफ बायोमास का देखें हर्बीवोरस का, तो जो आपका सबसे ज़्यादा जो सबसे पहले आते हैं आपके प्रोड्यूसर, जिसमें आपका ना पेड़ पौधे आते हैं, प्रोड्यूसर। इन प्रोड्यूसर को कौन खाता है, आपका हर्बीवोरस खाते हैं, और इन हर्बीवोरस को कार्निवोरस खाते हैं, और फिर टॉप कार्निवोरस इनको खाते हैं। तो आपका हर्बीवोरस किस पर आते हैं, आपके सेकंड स्थान पर आते हैं। किस स्थान पर आते हैं, सेकंड स्थान पर आते हैं। ओके, प्लांट्स तो प्रोड्यूसर होता है, वो अपना भोजन खुद बनाते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करो, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करें। जी हाँ बिल्कुल। अब इस क्वेश्चन का आंसर मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम किसका होता है, जल्दी से बताओ, मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम किसका होता है, ओशियन, फॉरेस्ट, डेजर्ट या माउंटेन। मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम किसका होता है, तो मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम आपका होता है ओशियन का, ठीक है। मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम आपका किसका होता है, ओशियन का मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले question. In a for in a forest ecosystem fungi comes under the category of which. Okay, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। देखो सबसे पहले आपका आता है प्रोड्यूसर। ओके, प्रोड्यूसर जो फूड प्रोड्यूस करते हैं, प्रोड्यूसर से आपका हर्बीवोरस, ओके, हर्बीवोरस से आपका कार्निवोरस, कार्निवोरस से जो आपका बच जाता है वो आपका डीकम्पोजर होता है, ठीक है। तो फंजाई किसमें आती है, डीकम्पोजर में आती है। किसमें आती है, डीकम्पोजर में। ओके, वेरी गुड, बहुत सही आंसर दे रहे हो। और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा। फंजाई किसमें आती है, आपके डीकम्पोजर में आती है। आगे बढ़ते हैं अगला question. Biosphere reserve is a which, which is strictly prohibited area and protected area from any external interference is called as. देखो जो आपका जैवमंडल क्षेत्र होता है, बायोस्फीयर रिजर्व बोलते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व इस तरीके से होता है कि ये अगर पूरा बायोस्फीयर रिजर्व है तो इसमें ना कई चरण मतलब कई एरिया बना होते हैं। जो सबसे आंतरिक भाग होता है ना इसका, वो होता है कोर।
यहाँ पे तो किसी भी प्रकार की मानव, अ, क्या कहते हैं, मानव, अ, गतिविधि नहीं कर सकते। इसके बाद क्या होता है आपका बफर जोन होता है। बफर जोन यानी एक खाली क्षेत्र जिसमें आप रह तो नहीं सकते, लेकिन हाँ यहाँ के संसाधनों का यूज कर सकते हैं। बफर जोन बी जेड करके लिख रहा हूँ। इसके बाद आपका इस बफर जोन के बाद आपका क्या आता है, ट्रांजिशन जोन आता है। ट्रांजिशन जोन यानी जहाँ पर आप मानव निर्मित प्रक्रिया रह सकते हैं वगैरह वगैरह। यहाँ पे केवल संसाधन, तो इसको आंसर होगा आपका core, option number B. Okay, option number B इसका राइट आंसर होगा राजा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question. Which among the following, <clears throat> इस क्वेश्चन का जैसे सबमिट है, विच अमोंग द फॉलोइंग जल्दी से बताइएगा आपका ये कौन सा कन्वेंशन है कि following multilateral convention to seek protect and human health and environment from persistent organic pollutant, POP, persistent organic pollutant से संबंधित आपका कौन सा ओके कन्वेंशन है, आपका कौन सा कन्वेंशन है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर है आपका स्टॉकहोम कन्वेंशन। कौन सा है? स्टॉकहोम कन्वेंशन है इसका आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question. Hmm, Which one of the following is the key faunal species that being conserved and monitored? Okay, in Dachigam National Park. Dachigam National Park आपका जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में पड़ता है। कौन से में पड़ता है? जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। तो आपको बताना है कि दाचीगाम नेशनल पार्क जो है, दाचीगाम नेशनल पार्क जो है इसमें कौन सा पाया जाता है। तो इसमें आपका देखो यहाँ पे लिखा हुआ है हंगुल और कश्मीरी स्टैग। ओके, हंगुल और कश्मीरी स्टैग ये आपका पाया जाता है, ठीक है। ओके, ऑप्शन नंबर डी। चलो कार्टेगेना प्रोटोकॉल, कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है, जल्दी से बताओ। कार्टेगेना प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है, जल्दी से बताओ फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Cartagena protocol okay is regarding to safe use of handling of nuclear waste और एक्सेट्रा। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कार्टेगेना प्रोटोकॉल, जो कार्टेगेना प्रोटोकॉल है वो आपका बायोसेफ्टी पे बेस्ड है। किस पे बेस्ड है? बायोसेफ्टी। और इसमें यह है कि भाई biosafety it protect bio for potential risk और जेनेटिकली मॉडिफाइड स्कीम। तो ये आपका जो होता है ना जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, यानी आपका ये इसका आंसर होगा आपका living modified, option number C, option number C इसका आंसर है।
अगला, the word ecology is drawn from which person. देखो चार्ल्स डार्विन ने थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन दी थी कि आदमी बंदर से बना है, ठीक है। इन्होंने तो क्या दी थी? Darwin theory, theory of evolution, theory of evolution Charles Darwin ने दी। आर्थर टेंसले ने इकोसिस्टम वर्ड दिया, इकोसिस्टम वर्ड दिया। और सबसे पहले अर्नेस्ट हैंकल ने, अर्नेस्ट हैंकल ने, ओके ओके, अर्नेस्ट हैंकल ने क्या दिया भाई? इकोलॉजी शब्द को प्रदान किया था। अर्नेस्ट हैंकल ने क्या दिया था? इकोलॉजी शब्द को प्रदान करा था। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, इकोटोन क्या होता है? इकोटोन जो होता है जहाँ पे दो प्रकार के जैवमंडल मिलते हैं, जैसे अगर ये तालाब के पास भूमि है और ये तालाब है, तो जो जहाँ पे तालाब की भूमि और जहाँ पे तालाब शुरू हो रहा है, इस बीच जो होगा ये आपका क्या कहलाएगा? इकोटोन। और इकोटोन में आपकी क्या पाई जाती है? एज स्पीशीज पाई जाती है। इकोटोन में आपकी क्या पाई जाती है? एज स्पीशीज को पाया जाता है इकोटोन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे रहा, सबसे ज्यादा <clears throat> संख्या में टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो सबसे ज्यादा संख्या में जो टाइगर रिजर्व है वो आपके मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा संख्या में आपके नेशनल पार्क भी है, वो आपके कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन, इंद्रकिला नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? एक इंद्रावती नेशनल पार्क है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एक इंद्रावती नेशनल पार्क है, एक इंद्रकला नेशनल पार्क है। तो इंद्रकला नेशनल पार्क जो है ये आपका 2010 में बनाया गया था, इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। तो ये कहाँ पे स्थित है? तो इंद्रकला जो नेशनल पार्क है वो आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। आ, ओके, ये क्लास स्थित है। अगला क्वेश्चन, नेशनल चंबल घड़ी, नेशनल चंबल ये घड़ियाल सेंचुरी है क्योंकि इसमें घड़ियालों को संरक्षित रखा जाता है। अब ध्यान रखिएगा, चंबल जो नदी है, मेरे को पता नहीं है इसका आंसर क्या होगा, लेकिन मेरे को इतना पता है कि चंबल जो नदी है वो यमुना की सहायक नदी है, इसका मतलब उत्तर प्रदेश तो जाएगी जाएगी। यमुना की सहायक नदी है, साथ ही साथ राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में सीमा का निर्धारण करती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश इसका सही उत्तर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which of the following forest world first tiger census was carried out by in, uh, in 1932? वैसे आपको मैं बता दूं 29 जुलाई को, ठीक है, 29 जुलाई को हम विश्व टाइगर दिवस मनाते हैं। 29 जुलाई को हम क्या मनाते हैं? विश्व टाइगर दिवस मनाते हैं, यानी वर्ल्ड टाइगर डे मनाते हैं, विश्व बाघ दिवस। और ये आपका पलामू के जंगलों में हुई थी। पलामू आपका झारखंड में पड़ता है। किसमें पड़ता है? झारखंड में पड़ता है आपका पलामू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, नगोया प्रोटोकॉल।
आपका किससे संबंधित है? जल्दी से बताओ, नगोया प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है? तो जो आपका नगोया प्रोटोकॉल है ये आपका बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता से संबंधित है। नगोया प्रोटोकॉल, ओके ओके, जल्दी से बताओ नगोया प्रोटोकॉल आपका किससे संबंधित है? बायोडायवर्सिटी से संबंधित है। अरे आवाज सही आ रही है, आप अपना ना क्या करें, गुड डेजिंग, अपना ना वीडियो काट के दोबारा से शुरू करें। ये यूट्यूब में कई बार हो रहा है कि आप एक ही वीडियो को कई बार देखते रहते हैं ना, तो यूट्यूब ऑटोमेटिकली आवाज़ कम कर देता है। वीडियो को कट करें और दोबारा से शुरू करें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। सभी को आवाज़ साफ सुनाई दे रही है? जल्दी से बता देगा, सभी को आवाज़ साफ सुनाई दे रही है? I hope सभी को आवाज़ साफ सुनाई दे रही होगी। भिट्टर कनिका नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? भिट्टर कनिका बिहार में, उड़ीसा में, तमिलनाडु में या कर्नाटका में? जल्दी से बताइएगा भिट्टर कनिका नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? ओके ओके, जल्दी से बताइएगा इसको क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जल्दी से बताओ, what will be the answer of this question. Bhitarkanika national park. अरे कितनी तेज तो आवाज आ रही है यार, कितनी तेज तो आवाज आ रही है। ठीक है, तो भिट्टर कनिका नेशनल पार्क कहाँ पे स्थित है? तो ये आपका उड़ीसा में स्थित है। और ध्यान रखिएगा भिट्टर कनिका जो नेशनल पार्क है ना, ये आपका salt water crocodile, salt water crocodile उसके लिए बहुत प्रसिद्ध है। Okay okay, salt water crocodile के लिए बहुत प्रसिद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, headquarter of national biodiversity authority. Okay, headquarter of national biodiversity authority, ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जल्दी से बताओ, headquarter of national biodiversity authority. Okay, national biodiversity authority का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? आपका हैदराबाद में है, चेन्नई में है? जल्दी से बताओ क्या होगा इसका answer. National biodiversity, national biodiversity authority, okay, national biodiversity authority का आपका हेडक्वार्टर कहाँ पड़ता है? हैदराबाद, चेन्नई, कहाँ पे पड़ता है? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। What will be the answer of this question. Okay, तो नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी का जो हेडक्वार्टर है वो आपका कहाँ पे पड़ता है? चेन्नई में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? चेन्नई में। ओके ओके, कहाँ पे पड़ता है? चेन्नई में पड़ता है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। लॉयन टेल, अब वो जो आप बोल रहे हो ना ऑलिव रिडली टर्टल, वो गरीमाथा नेशनल पार्क है। ठीक है, लॉयन टेल्ड मकैक बंदर जो है आपका कौन से रीजन में पाया जाता है? पूर्वी हिमालयों में, उत्तर पूर्वी हिमालयों में, ईस्टर्न घाट में या वेस्टर्न घाट में? तो जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। लॉयन टेल्ड मकैक इज, ये बंदर होता है और ये आपका वेस्टर्न घाट में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? वेस्टर्न घाट में पाया जाता है। ओके ओके, किसमें पाया जाता है? वेस्टर्न घाट में पाया जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पे पाया जाता है? तो सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व हो, चिल्का रामसर साइट हो। चिल्का जो थी वो भारत की पहली रामसर साइट थी। तो और ये सब आपका किसमें पाया जाता है? उड़ीसा, उड़ीसा में पाया जाता है। उड़ीसा में आपका वो होएगा क्या कहते हैं आपका हॉकी वर्ल्ड कप। और अगर आपको स्पोर्ट्स जीके और करंट अफेयर करनी हो तो आप सभी का welcome है 10 बजे डिफेंस adda पे, ठीक है। 10 बजे डिफेंस adda पे सभी का welcome है। इसकी PDF अगर आपको चाहिए हो तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जी भाई सर। अच्छा एक चीज़ यार बताना, आज मैंने थोड़ा सिस्टम चेंज करा है, ऐसे खड़ा होकर पढ़ाऊँ या वैसे बैठ के पढ़ाने में सही रहता है? बताओ जल्दी से बताओ। ऐसा खड़ा रह के इस तो ये वाला आपको ज़्यादा इंटरेक्टिव लग रहा है और जो सिटिंग पोजीशन में होता है वो ज़्यादा इंटरेक्टिव लग रहा है? क्योंकि पिछले एक साल से ज़्यादा समय हो गया इसी तरीके से पढ़ा रहा हूँ, आज इस तरीके से खड़े होकर पढ़ा रहा हूँ। जल्दी से बता दो। और सेशन को शेयर और बिल्कुल गुल्लू आपका घर है वहाँ पे, बहुत बढ़िया। हाँ बिल्कुल, टोटल 42 रामसर साइट हो गई है बच्चों। और भाई अपना ध्यान रखो, सभी सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। ओके हम्म तो बिल्कुल बिल्कुल, चलिए जल्दी से बताओ। ओके अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, central marine fisheries. Okay okay दोनों ही ठीक है। अरे हाँ चलो, central marine fisheries research institute ये कहाँ पे स्थित है? C M F R I. Okay C M F R I. Okay जल्दी से बताओ ये कहाँ पे स्थित है? मुंबई, कोची, विशाखापट्टनम, कोयट्टम। जल्दी बताइएगा ये कहाँ पे है। तो सेंट्रल मरीन फिशरीज आपका कहाँ पे स्थित है? कोची में स्थित है। कहाँ पे है? कोची में स्थित है। Okay central marine fisheries Kochi में स्थित है। ओके ओके तो अच्छा कोची को ना एक चीज और बोला जाता है, कोची को बोला जाता है, क्या बोला जाता है कोची को? क्वीन ऑफ अरेबियन सी। क्या बोला जाता है? क्वीन ऑफ अरेबियन सी बोला जाता है, यानी अरब सागर की महारानी बोला जाता है, क्वीन ऑफ अरेबियन सी बोला जाता है कोची को, ठीक है। इसके बाद देखते हैं अगला, कौन सा टाइगर, कौन सा नेशनल पार्क है जो एनकम्पास करता है आपका प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर हमारा 1973 में शुरू हुआ था, ठीक है। प्रोजेक्ट टाइगर हमारा 1973 में शुरू हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Project tiger, elephant reserve, project elephant, ध्यान रखिएगा, आपको एक चीज है, प्रोजेक्ट अगर आपसे पूछे कि प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ था, तो प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू हुआ था। प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट एलिफेंट अगर पूछा जाए कब शुरू हुआ था, तो प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992 में शुरू हुआ था। 29 जुलाई को आपका क्या बनाते हैं, वर्ल्ड टाइगर डे मनाते हैं। क्लियर बेटा? और आपका 12 अगस्त को एलिफेंट डे मनाते हैं। और इस क्वेश्चन का आंसर है पन्ना टाइगर रिजर्व। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका, Panna tiger reserve. Okay, hmm, okay, Panna tiger reserve. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, largest national park in north east India located. हाँ सर, मैं स्टेट लेवल का बॉक्सर था, ठीक है। आप बताइएगा largest national park in north east India is located as. तो जो लार्जेस्ट नेशनल पार्क है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में वो है आपका नमधपा नेशनल पार्क। क्या है? नमधपा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में। और एक मणिपुर में पड़ता है लोक, लोकटक झील में केबुल लमजाओ नेशनल पार्क, वो विश्व का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान है। ओके, वो एक विश्व का तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, which among the following India's largest wildlife sanctuary. तो आपको एक बात बताऊं, पूरे वर्ल्ड में इंडिया मिल्क प्रोडक्शन में नंबर वन है, और कैटल में, कैटल कैटल यानी जानवर जो होते हैं उसमें नंबर टू है, चाइना हमसे आ गया। लेकिन जैसे आपका ये हो गया गाय भैंस हो गई बफेलो में, इनमें नंबर वन है। पाकिस्तान जो मिल्क प्रोडक्शन में सेकंड नंबर पे है, लेकिन पाकिस्तान नंबर वन पता किसमें है? वहाँ पे सबसे ज़्यादा गधे है, ठीक है, सीरियसली। अब बड़ा गर्व है इस बात का पाकिस्तानियों को कि उनके यहाँ गधों की प्रोडक्शन ज़्यादा है, वो उसे बड़े फख्र से लेते हैं। हम भी उन्हें कहते हैं okay you are the best गधा इन द वर्ल्ड। खैर, भारत में सबसे बड़ी जो है वो क्या है आपकी Indian wildlife sanctuary. Okay okay, Indian wild ass sanctuary start करी थी मैंने, लेकिन क्या हुआ अभी दिल्ली में लॉकडाउन लग गया। अब चलो, तो Indian wildlife sanctuary, Indian wild ass sanctuary ये आपका रण ऑफ कच्छ में पड़ती है। किसमें पड़ती है? रण ऑफ कच्छ में। ओके, किसमें पड़ता है? रण ऑफ कच्छ में। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। Which among the following world heritage, uh, एक second, which among the following world heritage site India owned by two state? World heritage site है जो दो स्टेट द्वारा ओन की जाती है। वैली ऑफ फ्लावर ये आपका तो पूरी टोटली उत्तराखंड में। माउंटेन रेल इन इंडिया ये तो सिक्किम में भी है, हिमाचल प्रदेश में भी है। सुंदरबन ये टोटली आपका वेस्ट बंगाल है। लेकिन कालका शिमला आपका हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के बीच स्थित है। कालका शिमला, ओके, हरियाणा और शिमला के बीच स्थित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, pyramid of energy in ecosystem. मैंने बताया ना इकोसिस्टम में चार सॉरी तीन पिरामिड होते हैं, नंबर का पिरामिड होता है, बायोमास का होता है और एनर्जी का होता है। अब एनर्जी का पिरामिड जो होता है वो इस तरीके से होता है, अपराइट होता है यानी सीधा होता है। ये कैसे होता है कि भाई जो छोटे छोटे प्लैंकटन्स होते हैं, ओके, उनको आपकी छोटी छोटी मछलियाँ खाते हैं, उन छोटी छोटी मछलियों को बड़ी बड़ी मछलियाँ खाते हैं, तो अपराइट होता है। कैसे होता है? अपराइट होता है। जैसे आ, सूर्य की रोशनी आती है हजार हजार पौधों में आई, पौधों से हिरण में सौ गई, हिरण को किसने खाया? शेर ने खाया, तो शेर में कितनी गई? दस गई, और हम तक जो इंसान तक पहुंचती है ना पॉइंट वन परसेंट पहुंचती है। आगे, ओजोन परत कौन से मंडल में पाई जाती है? तो मीजोस्फीयर में तो इसका आंसर नहीं होगा। मीजोस्फीयर आपका क्या है? मीजोस्फीयर तो कोल्डेस्ट लेयर है, इसमें तो टूटते तारे की घटना घटित होती है, यानी शूटिंग स्टार इसमें होता है। इस क्वेश्चन का आंसर स्ट्रेटोस्फीयर है। और ध्यान रखिएगा 16 सितंबर को ओजोन डे मनाया जाता है। 16 सितंबर को आपका क्या मनाया जाता है? ओजोन डे को सेलिब्रेट किया जाता है 16 सितंबर को, ठीक है। और ओजोन की जो लेयर होती है, ओजोन की जो यूनिट होती है उसे डॉबसन बुलाया जाता है। ओजोन की जो यूनिट होती है उसे क्या बुलाया जाता है? डॉबसन बुलाया जाता है। ओके ओके <clears throat> मिनीमाटा डिजीज किसके कारण होता है? तो मिनीमाटा जो डिजीज है बेटा वो आपका मरकरी के कारण होता है, ठीक है। किसके कारण होता है? मरकरी। मरकरी को क्विक सिल्वर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Quick silver. इसी तरीके से एक डिजीज होता है इटाई इटाई डिजीज। इसी तरीके से एक डिजीज होता है इटाई इटाई डिजीज। तो जो इटाई इटाई डिजीज है ये कैडमियम के कारण होता है। किसके कारण होता है? कैडमियम के कारण इटाई इटाई डिजीज होता है। ओके ओके, इटाई इटाई के कारण ये आपका होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, एसिड रेन क्यों घटित होती है? ओके, एसिड रेन, यहाँ पे आपको मैं बताऊं, अगर कभी क्वेश्चन पूछ ले कि आर्टिफिशियल रेन, आर्टिफिशियल रेन ये कैसे घटित होती है? आर्टिफिशियल रेन, तो आर्टिफिशियल रेन जो होती है ना वो सिल्वर आयोडाइड के कारण, उसमें क्या यूज करते हैं? सिल्वर आयोडाइड को यूज करते हैं, सिल्वर आयोडाइड को यूज करते हैं। और जो एसिड रेन होती है उसमें आपका नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर ऑक्साइड दोनों इसका होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। और यार सेशन को यार शेयर और लाइक कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। Ministry of Environment and Forest declared India's first marine ecosystem. तो ये कहाँ पे है? भारत का पहला मरीन इकोसिस्टम, तो ये आपका गल्फ ऑफ कच्छ में इसे ओपन करा गया है। ओके, गल्फ ऑफ कच्छ में इसको ओपन करा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, red data book. Red data book में जो दुर्लभ प्रजातियां हैं उनका नाम लिखा रहता है, और रेड डाटा बुक आपका कौन जारी करता है? International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, ये इसको पब्लिश करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, ओके, सबसे ज़्यादा जैव विविधता या हॉटस्पॉट क्या होगा? हॉटस्पॉट उसे बोलता है बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट, जहाँ पे दुर्लभ प्रजाति है और उसे संरक्षित रखना है। उसे क्या रखना है? संरक्षित रखना है। तो इसका आपका वेस्टर्न घाट्स होगा और आपका ईस्टर्न घाट, क्योंकि अरावली तो एक आपका रेगुड़ पर्वत है तो वो समाप्ति की ओर है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। Option number B will be the right answer of this question. अगला क्वेश्चन, एशियाटिक वाइल्ड एस कहाँ पे पाया जाता है? तो रण ऑफ कच्छ में वाइल्ड एस सेंचुरी है तो वहीं पे ही पाए जाते होंगे, क्योंकि सबसे बड़ी ये आपकी उधर ही पाए जाते हैं। तो एशियाटिक वाइल्ड एस आपका कहाँ पाया जाता है? रण ऑफ कच्छ में पाया जाता है, ठीक है। अगला question, okay, most important strategy for the conservation of biodiversity together with the traditional human life in the establishment. तो ये आपका होता है बायोस्फीयर रिजर्व। ये आपका क्या होता है इसका? बायोस्फीयर रिजर्व इसका राइट आंसर है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं और आज के लिए इतना ही। अब एक इम्पोर्टेंट, कल हमने ना डबल वैलिडिटी ऑफर चलाया था और रात 12 बजे तक बच्चों के ना इतना सर्ज रहा, क्या कहते हैं, हमारी वेबसाइट पे, कि हमने ना अभी ये जो ऑफर है ना 12 बजे तक के लिए बढ़ा दिया है। तो ध्यान रखिएगा 72% डिस्काउंट है और साथ ही साथ आपको हर प्रोडक्ट पे डबल वैलिडिटी मिलेगी। फॉर अगर आप डिफेंस का एग्जाम दे रहे हैं तो मैं आपको बता दूं डिफेंस के आप कौन कौन से, अभी आप सीएपीएफ का दे सकते हैं, सीडीएस के 2 एग्ज़ाम होंगे अभी इस साल आपके, एफकेट के 2 एग्ज़ाम होंगे और आपका आईनेट का एक एग्ज़ाम होगा। तो ऐसे टोटल करके आपके 6 एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। तो इन एग्ज़ाम की आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। डिफेंस का महापैक आपको मिलेगा ओनली 2239 रुपीज़ का, ओके, दो हज़ार दो सौ उनतालीस रुपये का आपको मिलेगा। और ध्यान रखिएगा एक साल के लिए होगा, जिसमें आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हो, आप जितने भी Live Classes है, चाहे सीएपीएफ हो, असिस्टेंट कमांडेंट आपका सीडीएस हो, आईनेट हो, एफकेट का बैच हो, वो आप इसे कर सकेंगे, आपके लिए डेफिनेटली रहेंगे। और <clears throat> ओके, और ध्यान रखिएगा अगर आप एसएससी की तैयारी करें तो आप एसएससी का महापैक, एसएससी का महापैक 12 महीने वाला आपका दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये का है। आप 12 महीने का लोगे तो वो 2 साल के लिए होगा, आपके ब्रदर वगैरह भी यूज़ कर पाएंगे। 6 मंथ का लोगे तो वो आपको 1 साल के लिए मिलेगा और वो नाइन वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी एट का पड़ रहा है। तो आपकी इच्छा है, आप कौन सा यूज़ करना चाहे कर सकते हैं। और बाकी अगर आपको कोई पर्टिकुलर पैसे देना है तो यूपीएससी सीएपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट का ये हमारा बैच है, इसे आप जरूर ज्वाइन करिए अगर आप सीएपीएफ का आपने फॉर्म फिलअप करा है। मैं मिलता हूँ आपसे 10 बजे डिफेंस adda247 पर। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।